स्वागत है हकीम साब जण्देबाद हकीम साब बात करें थायरेट को लेके तो बहुत सारे पेशेंट ऐसे हैं जिनको थायरेट के साथ साथ शुगर भी है साथ साथ उन्हें कब्स भी है तो अगर वो थायरेट को कंट्रोल कर लेते हैं तो क्या बाकी रोगों को भी कंट्रोल की जा सकता है अचल्या थैरई थेक ही हो सकता है और डाजबी ग्रत ब्लोड पेशнее ठीक हो सकता है सबसे पहले थाइराइड को कंट्रोल करना होगा और थाइराइड भी आप देखेंगे के यह भी डायबटीज की तरह बढ़ता जा रहा है और महिलाओं में बहुत ज्यादा और महिलाओं को चाहिए के पांच बार गरम पानी पियें खुब गरम पानी और धूप में भी चलें दूप में चलें दूप में पूरा दिन अंदर हो जाता है घर मैं तो अगर ऐसे दूप नहीं आती है घर में तो बाहर निकलें या झrik जाएं detail जब्सक्राइज गाइब बहुत जरूरी है इससे भी आपनित्रों को कम च्रॉल किया जा सकता है तो बिलगतुँ सबाने वात कि अगर आपको थारेट हो गया है आपको शुगर की प्रॉबलम है कब्स की शुकायत है बीपी की प्रॉबलम है लिवर की प्रॉबलम है किड्नी रिलेटिट कोई प्रॉबलम है यानि कि सबसे बड़ी बिमारी के अगर हम बात करें कैंसल जैसा रोग भी युनानी से आपका ठीक हो सकता है लेकिन उसके लिए आपको यह जानना होगा कि आपके रोक के लिए लिए कौन का वोसकता है वह घिम्ती नुषप है बात吗 बिक्राया कॉल यह पुरुक्त पहले कॉलर है कोलकाता से हमारे सार्थ सुभाज फ्री स्वागत है आपका हालो नमस्ते मुझे थाइरट के बारे में कुछ पूछना है बताइए बताइए देखे थी धन्या सोग्राम में थी सोग्राम और आमला सोग्राम फिर और के क्या कह रहे हैं और आगे फिर से थोड़े आप बोलिए तो आप यो बोले थे में देखे ती तीन तो चीज लिख लिए हूं धन्या सोग्राम में थी सोग्राम आमला सोग्राम और क्या चाहिए जी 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 अचा धन्या तीन सो ग्राम लेना है लिखिए धनिया तीन सो ग्राम मैथी सो ग्राम और आवला सो ग्राम और सो ग्राम लेना है गौन मौरिंगा गौन यानि गम गौन मौरिंगा ये सफेद वाला लेना गौन मौरिंगा सफेद तो ये रो मैटेरियल लेने हैं और घर पर पाउडर बनाना ह पिर एक चम्मच सुबा एक चम्मच शाम तक्रीबन तीन गिराम छोटा चाय का चम्मच होता है यह आप लिया करें और वो गोली भी ले थायराइट की जो आप खाते हैं आप देखेंगे कि आपकी थायराइट की गोली हर महीने कम करते जाएंगे आपके डॉक्टर जब आप पुरानी रिपोर्ट और नई रिपोर्ट देखेंगे तो आपको भी काफी फार्क नजर आएगा और धीर-धीर आपकी थायराइट की गोली खत्म हो जाएगी और आपके डॉक्टर के मच्वरे से फिर आपका थायराइट भी ठीक हो जाएगा और यह नुस्खे से आपको इस नुश्के से जो मैं आपको बता रहा हूँ, इससे भी आपको निजात मिल जाएगी। नेक्स्ट कॉलर हैं, गुजराद से फातिमा बानो हमारे साथ, स्वागत है आपका। हालो? हालो? हान जी, बोलिये, सवाल करिये। गले में सांकड़े होते हैं गले में सांकड़े होते हैं अच्छा किसको है, कितनी उमर के मरीज हैं? मेनी इस्टर को है निये, उनकी एज होगी ना, उनकी एज बताईए तक्रीबन अंदाज हैं? उनकी उम्र क्या है? उनने साल. ठीक है. अच्छे देखिए, घरे ले नुसका भी बताता हूं और वाकाइदा इलाज भी बताता हूं. घरे ले नुसका ये है कि आप लिसोडा, उननाब, लिसोडा, उननाब और अलसी को सौ सो गिराम लेकर पाउडर बनाएं और इसमें 30 गिराम पीपले मिलाएं जो किचन के गरम मसालों में पाई जाती हैं गरम मसालों में एक एड़ इंसकी जो लंबी सी खूब्सूरत सी, काली सी पीपन होती है वो इस गराम मिला पाउडर बनाएं और स्वाइस गरम पानी के साथ ले और पांच बार गरम पानी पीए अपनी सिस्टर से पांच बार गरम पानी पी और विसके लिए इसके लिए बाकाईज मेंत कर सकते हैं माजून आर केर सुबह शाम लेने से इनकी इम्मुनिटी बढ़ जाएगी और इनका ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है हरियान से पूजा हमारे साथ स्वागत है पूजा जी नमस्कार पूजा जी आदा बताईए क्या सवाल है सर्व मुझे ना आप खेस पे की वहां से बहुत हो रहे हैं मैंने लोक्तर से भी डवाई ली लेकिन तब मैं दवा लेती हूं तब ठीक रहती हूं उसके बाद फिर हो जाते हैं फुन्शे हो जाती है पिंपल और उसके बाद मेरे पेस्ट पूरे पे खुचली चलती है और नेट में गर्दन पर भी चलती है कभी कानों में चलती है और पाल बहुत जड़ते हैं मेरे चीक दिखिए इन सब का एक इलाज वड़ा अच्छा है अगर आप कर लें और दिखिए एक गौंद आता है गौंद मौरिंगा यह आधा ग्राम यह रोब मैटेरियल ले ले औ और आधा गिराम रोजाना पानी में मिला कर आप पी लिया करें यह आपकी सारी समस्या का निदान मुम्किन है बिल्कुल तो पूजा जी आपकी जो परेशानी है वो बहुत चोटी सी है सिर्फ आपको यह नुस्के अपनाने हैं और फिर देखिएगा कितना खुबसूरत च सब्सक्राइब चल रहा है आप लोगं भिन उसके जान सकते हैं सीधा हखीम सहब से बात कर सकते हैं सिर्फ आप लोगों को फोन उठाना आच लगतार दिक्वासरत नमस्कार स्वागत आपका सबसे पहले तो आप टीवी का वॉल्यूम कम करके बात कीजियो सवाल करें सवाल आपका सबसे पहले हैं एक गोली जीमा तू लेरी और हमें पैसी दवाई लेरी उसे मेरी शुगर तो करीब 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 कंट्रोल हो जाती है लेकिन मेरे को चाहे जब राज को ज्यादा तर नीम की परेशानी रहती है और प्रेट में गयर सबस्ती है तो मेरे को नीम नहीं आथी हुँ ठीक है मैं डाइबिटिक पेशेंट हूँ और नहीं बेशी ले रही हुँ और में बैसी भी ले रही हुँ ठीक है मैं समझ गया आपकी एज का पता चल जा जाए तो मैं आपको आसान निसका बता जीता हूँ पांपकी रिवें अज हमागे की सफाद्रेटन स्यरे म però मेरे कर से में तो में आपको पने आपके यह प्रिशार त्राप लकीर यह तो मैं एक स्तुरियसता वी जो सबद्शन को हरा दो त्वाद्यके ृप दिक इसし सबमाने एक सिर्का आता है जिसे जैतून का सिर्का कहते है जैतून का सिर्का ये तीन चमच आप एक गिलास पारी में डालके रोजाना रात के समय पिया करें एक गिलास पारी में डालके छोटे चाय के चमच आप देखेंगे कि पहले दिन से आपको सुकून मिल गया बिल्कुल को भी करता है और बहुत सारे फाइदे इसके आपको जो डाइप्टीज की दवाएं के नुखसानात होते हैं वो भी नहीं होने देता आप इसे इस्तेमाल किया करें और पूरा जीवन आप सेहत के साथ गुजार सकते हैं नेक्स्ट कॉलर है महाराश्र से भगवान हमारे साथ स जी महाराश्र के भगवान साथ आप बताईए क्या सवाल है सर मेरे जो एक कान की तरफ से ना एक कान में है आवाज आती रहती रहती है राज दी ना आ जाती चोबिस गंटे ठीक है कान की आवास के लिए आपको रोजाना छे मिनट निकालने होंगे और वो जो एक्सरसाइज मैं बता रहा हूं आपको वो करनी होगी तो पंद्रा दिन में जाकर फायदा होगा आपको ऐसा मत सूचना एक दिन में हो जाया और बड़ी अच्छी एक्सरसाइज है देखिए ये कान इससे मिलाई है कंदे से जैसे मैं मिला रहा हूं काफी लोग क्या करते हैं ये मोड़ा उठा दिया और कान मिला लिए मोड़ा बिलकुल नहीं उठाना ये आपको रोजाना तीन मिनट करना है खूब जोर से मिला दे बिलकुल ठीक है और एक यह है ऐसे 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 ये भी तीन मिनिट करना है तीन मिनिट एक साथ कोई नहीं कर सकता एक एक मिनिट करके तीन बार में करें और शायद दवा की भी ज़रूत नहीं पड़े और आप यकीन करें कि पंदरा दिन करना है और पंदरा दिन में आपकी आवास कहां कई कान में जो शाह शाह चलती है वो आप खुद हैरत में पड़ जाएंगे ऐसा मेरा जाती तजर्बा भी है और नसों की कमजोरी के लिए गौन आता है एक स्याह गौन इसे काला गौन भी कहते हैं नकली बहुत मिलता है असली लेना है रो मेटेरी लेना है और आधा ग्राम सुबा आधा ग्राम शाम खाने के पश्चात लिया करें पानी से या बगएर चर्बी के दूसरे तो आपको नसों को भी फायदा होना मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है हरीदुआर से नेहा हमारे साथ स्वागत है आपका जी बनके वाद मैं हां जी बोले इस नमेरी पेटी है आठ साल की और उसके चेहरे पर बहुत बारिक बारिक से पूरे चेहरे पर तिल हो गए है तो मुझे उनके बारे में जानना था मैं जी जी हां बहुत चोटी बच्ची है उसको अगर वो खजूर खा सकती है तो एक अच्छी किसम की खजूर सुबा और एक अच्छी किसम की खजूर शाम को दिया करें और तोड़ा सबर करें क्योंकि महीने दो महीने में रिजल्ट आता है बस यी काफी है उस बच्ची के लि जी नमस्कार बोलिये बात करने थी मुझे थायरेट था था थे ले अपिन ताप से जी बताइए सुझाता जी जी सिरु मुझे थायरेट है ते ले पूछना है बन्ता दवाईय है थाती हुं तो मतलब इसे नॉर्मल है एक लेकिन एज कितनी होगी आपकी एज अठाइश चीक अच्छा सुझाता बच्चा देखो थायरेट का इलाज हो सकता है अगर आप साथ-ाथ महीने करें फिर इससे आपको निजात मिल जाएगी और वो नस्खा यह है कि धनिया ले 300 ग्राम थनिया 100 ग्राम मेथी 100 ग्राम आवला तो इसको पॉडल बना एक चमस सुबा एक चमस शाम खाएं वो गोली भी खाएं जो डॉक्टर देता है और यह अगर आप साथ-ाथ महीने लगातार खाले तो आपका थायरेट से निजात मुम्किन है बिलकुल तो आपका थायरेट बिलकुल अच्छा हो जाएगा ठीक हो ज बलकि बढ़ भी नहीं पाएगा अगर आप इन उसके अपनाती है तो अगर अधिक जानकरी प्राप करना चाहती है और डिटेल में बात करना चाहती है उसके लिए आप हेल्प लाइन नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकती है आई यह बात करते हैं अगले कॉलर से हमारे साथ करते हैं इसका बढ़ना अच्छा नहीं है और इससे निजात भी मुम्किन है अपनी डॉक्टर की हिदायत पर भी चले है लेकिन एक नसका बढ़ा अच्छा है वो यह है के जैतुन आता है जैतुन उसका नमक कहते है नमक जैतुन आप ले लें सो दो सो ग्राम और आधा ग्राम एक ग्लास पानी में मिला कर रोस पी ल समक तो आप देखेंगे कि यह आपका जो क्रिटिनाई ने एक ही महीने में कंट्रोल आ गया लेकिन आपको काफी दिन तक पीना चाहिए ताकि किड्नी अपना काम ठीक से करने लगे कर दो देखेंगे